रुद्राक्ष उसके जाने के बाद सीधे युवान को फोन करता है। हेलो भाई, युवान। जी भाई, युवान डॉक्टर की टीम के साथ जेट तैयार करो और यहाँ पहुँचो। नित्या के परिवार को अभी के अभी यहाँ से भेजना है। ठीक है भाई, भाभी को बताना है। नहीं अभी नहीं नहीं पहले यहाँ का सब कुछ सुलझाना है। लेकिन उससे पहले मुझे परिवार को सुरक्षित रखना है। यहाँ बहुत सारी व्यवस्था नहीं है और मैं यहाँ पर किसी पर भरोसा नहीं कर सकता। इसलिए तुम जल्दी पहुँचो। ठीक है भाई। कुछ देर बाद रुद्राक्ष ने रूहान को फोन किया और उसे सब कुछ बता दिया। युवान और रूहान एक घंटे बाद रुद्राक्ष के साथ हॉस्पिटल में मौजूद होते हैं। रूहान, रुद्राक्ष के कहे मुताबिक जानवी के साथ साथ शर्मा परिवार को लेकर दिल्ली निकल जाता है। उसके जाने के साथ रुद्राक्ष के नंबर पर तिवारी का फोन आता है। रुद्राक्ष फोन उठाकर कहता है, बोलो तिवारी। उधर से तिवारी कुछ कहता है। उसकी बात सुनकर रुद्राक्ष कहता है, चलो युवान। युवान उसके कहे अनुसार गाड़ी स्टार्ट करता है और निकल जाता है। लगभग 40 मिनट के बाद दोनों भाई जंगल के इलाके के पास पहुंचता है, जहां दूर दूर एक टूटा खंडर जैसा घर के अलावा कुछ नहीं था। उन दोनों को देखकर तिवारी जो कब से छिपा हुआ था, आगे आकर कहता है, आइए सर, आपने जो काम कहा था वो मैंने कर दिया है। कहते हुए उन दोनों को अपने साथ ले जाने लगता है। दोनों उस टूटे हुए घर के अंदर आते हैं, जहां रामसिंगार पांडे और उसका बेटा बैठा हुआ था। जब तिवारी के साथ दो लोगों को देखता है तो वो दोनों को नहीं पहचान पाता है और कहता है, अरे तिवारी ये दोनों कौन है? तुमने हमें शर्मा परिवार की बेटी के लिए बुलाया था कि मिल गई उसकी बेटी, फिर ये कौन है? राम सिंगार की बात सुनकर उसका बेटा प्रदीप पांडे कहता है, क्या बे तिवारी, बाबू कुछ पूछ रहा है तुमसे, ऐसे क्या बकलोल की तरह हमको देख रहे हो बे? और ये दोनों कौन है? बता लौंडिया कहाँ है? साला कब से इंतजार कर रहे हैं। साली ससुरी भाग गई, एक बार हाथ में आ जाए तो उसको बताएंगे कि साली कुतिया। वो बोल ही रहा था कि तब तक उसके चेहरे पर एक मुक्का मारता है, जिससे वो नीचे जाकर गिर जाता है। अब आगे रुद्राक्ष उसे मारते हुए कहता है, क्या कहा तूने कमीने, तेरी हिम्मत कैसे हुई किसी भी लड़की के बारे में कुछ ऐसा कहने की? कहते हुए उसे सिर्फ मारे जा रहा था। इस तरह उसके चेहरे पर मुके बरसाए जा रहा था कि दाहिने तरफ के हिस्सा मांस का लोथरा होकर लटक गया था। फिर भी रुद्राक्ष उसे मार रहा था। युवान भी उसे नहीं रोक रहा था। उसका ये रूप देखकर ना तो तिवारी और पांडे को हिम्मत होती है उसे रोकने की। पांडे दर्द से बिलबिलाते हुए कहता है, इसे रोक तिवारी, मेरे बेटे को मार डालेगा ये, रोक इस कमीने को। लेकिन जब तिवारी कुछ नहीं कह रहा होता तो वो खुद रुद्राक्ष को पकड़ने की कोशिश करता है।
अरे रुक रुक कमीने, मेरे बेटे को मार डालेगा। क्यों मार रहा है मेरे बेटे को? छोड़ उसे। रुद्राक्ष की हाथ पकड़ने की कोशिश करता है तो रुद्राक्ष उसे धक्का दे देता है। इधर तिवारी आराम से खड़े युवान को देखता है तो उसके पास आकर कहता है, आप सर को रोकिए, वो मर जाएगा। युवान उसकी बात पर तिरछा हंसते हुए कहता है, मैं क्या, कोई भी इनको नहीं रोक सकता है। खुद यमराज भी आ जाए तो भी ये नहीं रुकने वाले हैं। रुद्राक्ष मारते हुए कहता है, हिम्मत कैसी हुई मेरी घर की बच्ची के ऊपर नजर डालने की। Dot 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 dot. वो पूरी तरह से अधमरा हो गया था। उसका पूरा चेहरा में नाक डॉट आंख कुछ नजर नहीं आ रहा था। पूरा चेहरा खून से भरा हुआ था। मांस एक तरफ लटक रहा था। लेकिन रुद्राक्ष का गुस्सा शांत नहीं हुआ था। वो अपनी खूंखार नजरों से पांडे की तरफ देखता है, जो नीचे गिरा हुआ था और अपने पैरों को घसीटकर पीछे डर से होता जा रहा था। लेकिन रुद्राक्ष उसकी तरफ इस तरह से बढ़ रहा था जैसे शेर शिकार को देखता है। वो कांपते हुए कहता है, कौन कौन है तू और हमें क्यों मार रहा है? मेरे बेटे को तो तूने मार डाला, ऐसी क्या दुश्मनी है तेरी मुझसे? रुद्राक्ष गुस्से में उसके सीने पर मारता है, फिर झुककर उसके गले को पकड़कर चीखता हुआ कहता है, कौन हूँ मैं, कौन हूँ मैं? मैं हूँ रुद्राक्ष ओबेरॉय, जिसके परिवार परिवार को तुम दोनों बाप बेटे की बेहद परेशान कर रखा था। अशोक शर्मा का बेटा हूँ मैं और जानवी शर्मा का भाई। तेरी हिम्मत कैसे हुई उनके साथ ऐसा करने की? तुझे लगता है कि तू नेता है तो कुछ भी कर लेगा। तुम नेताओं की समस्या क्या है साले? विस्मयादिबोधक चिन्ह। जब वोट लेने की बारी आती है तो उसी मध्यम और गरीब परिवारों के पास हाथ जोड़ने जाते हो कि हमें वोट दो, हमें नेता बनाओ, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे, और तुम कमीने नेता जब जीत जाते हो तो डॉट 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 उन्हीं गरीब और मध्यम परिवार का जीना मुश्किल कर देते हैं। अगर तुम कमीनों की नजर में जी चीज अच्छी लग जाती है तो बस फिर अपने रंग दिखाने शुरू कर देते हैं। तब सब भूल कर तुम्हारे अंदर इस बात की गर्मी आ जाती है कि तुम तो नेता है तो पूरी सिस्टम तुम्हारे हाथ में है। चाहे किसी बहू बेटी बहन क्यों की ना हो, तुम्हारी नजर पर आई तो तुम्हारी हुई। किसी की बरसों की संपत्ति पर तुम्हारे नजर गई तो तुम्हारे हुई। क्योंकि है ना, बोल ना, चुप क्यों है? पांडे तो बस कांपते हुए डर से उसकी तरफ देख भी नहीं रहा होता है, तो बोलेगा क्या? रुद्राक्ष फिर कहता है, दम है तो मुझसे लड़कर दिखा, तुझे मौका देता हूँ। कहते हुए उसे धक्का देकर नीचे गिरता है और फिर कहता है, युवान जी भाई, सारे पेपर तिवारी, यहाँ के एसपी, डीएसपी सभी को ये सारे पेपर भेज दो। और तिवारी की तरफ देखते हुए कहते हैं, Dot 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 dot. जितनी धारा है सब लगाओ। इन दोनों बाप बेटों को कि इन दोनों का पूरा जीवन जेल की सलाखों में बीते। ये रहे इन दोनों के काले कारनामों के सबूत। पेपर लेते हुए तिवारी कहता है, हो जाएगा सर। इन बाप बेटों ने तो मुझे धोबी का कुत्ता बना रखा था। जब हम लोग ये वर्दी पहनते हैं तो उस समय ना जाने कितने टेस्ट पास करने होते हैं, तब जाकर ये वर्दी हमें मिलती है। शपथ खाते हैं कि इस वर्दी की शान निभाएगी। हमेशा सच और नयन का साथ देंगे, देश की रक्षा करेंगे, लेकिन वो बस तभी तक होता है। उसके बाद हमें नौकरशाहों की कठपुतली बन जाते हैं और हम भी उसी रंग में रंग जाते हैं। क्योंकि गलती से भी कोई अलग रंग चढ़ा तो उनकी दुर्गति क्या होती है, ये आप सब तो जानते ही है। रुद्राक्ष उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहता है, तिवारी मैं तुम्हें कोई किताबी ज्ञान नहीं दूँगा और ना ही तुम्हें ये कहूँगा कि ईमानदारी बनो और सच्चाई का साथ दो। क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये चीज़ हमारी सिस्टम में ना जाने कब से है और इसे निकलना बहुत मुश्किल है। फिर भी तुम्हें इतना जरूरत कहूँगा, जहाँ तुम्हें लगे कि यहाँ तुम्हारी मदद से किसी की ज़िंदगी बच सकती है तो उसकी ज़िंदगी जरूरत बचाओ। क्योंकि छल तो रामायण युग में भी था और महाभारत में भी। तो ये कहना कि कलयुग में ये ना हो तो वो संभव नहीं है। है, कलयुग का उद्भव ही छल, झूठ, अत्याचार, धोखा पर हुआ है। इन दोनों को अच्छे से ध्यान रखना बाकी का काम मेरा वकील कर देगा और वो तुमसे बात कर लेगा। इस फ़ाइल में इन दोनों की कुकर्मों की पूरी जन्म कुंडली सबूत के साथ है। इसके हिसाब से ये जेल से बाहर मरने के बाद भी नहीं निकलेंगे। जी सर, कहते हुए तिवारी दोनों को हथकड़ी लगाकर गाड़ी में बिठा कर ले जाता है। उन सभी के जाने के बाद युवान कहता है, भाई, अंकल, आंटी सभी को हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया है और रोहन जानवी को लेकर फार्म हाउस चला गया है। हम हम ठीक है। भाई वो भाभी का बार बार फ़ोन आ रहा था। क्या करूँ बता दूँ उनको। रुद्राक्ष उसकी बात पर रुक जाता है और उसकी तरफ़ मुड़कर कहता है, नहीं अभी नीत को कुछ नहीं बताना। बेहद मुश्किल से रिश्ता ठीक हुआ है, मेरा। मैं कोई गलती नहीं करना चाहता हूँ। इस विषय पर हम बाद में बात करेंगे। अब चलो निकलते हैं। दोनों भाई दिल्ली के लिए निकल जाते हैं। इधर रामसिंगार पांडे को और उसके बेटे को हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया जाता है। लेकिन डॉक्टर उसके बेटे को मृत घोषित कर देते हैं। अपने बेटे के मरने की खबर सुनकर रामसिंगार पांडे बर्दाश्त नहीं कर पाता है और उसे हार्ट अटैक आ जाता है। दोनों बाप बेटे अपने कर्मों का भुगतान करते हैं। तिवारी रुद्राक्ष को संदेश भेज देता है। उसके बाद हमें नौकरशाहों की कठपुतली बन जाते हैं और हम भी उसी रंग में रंग जाते हैं। क्योंकि गलती से भी कोई अलग रंग चढ़ा तो उनकी दुर्गति क्या होती है, ये आप सब तो जानते ही है।
उसके बाद हमें नौकरशाहों की कठपुतली बन जाते हैं और हम भी उसी रंग में रंग जाते हैं। क्योंकि गलती से भी कोई अलग रंग चढ़ा तो उनकी दुर्गति क्या होती है, ये आप सब तो जानते ही है। रुद्राक्ष उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहता है, तिवारी मैं तुम्हें कोई किताबी ज्ञान नहीं दूँगा और ना ही तुम्हें ये कहूँगा कि ईमानदारी बनो और सच्चाई का साथ दो। क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये चीज़ हमारी सिस्टम में ना जाने कब से है और इसे निकलना बहुत मुश्किल है। फिर भी तुम्हें इतना जरूरत कहूँगा, जहाँ तुम्हें लगे कि यहाँ तुम्हारी मदद से किसी की ज़िंदगी बच सकती है तो उसकी ज़िंदगी जरूरत बचाओ। क्योंकि छल तो रामायण युग में भी था और महाभारत में भी। तो ये कहना कि कलयुग में ये ना हो तो वो संभव नहीं है। कलयुग का उद्भव ही छल, झूठ, अत्याचार, धोखा पर हुआ है। इन दोनों को अच्छे से ध्यान रखना, बाकी का काम मेरा वकील कर देगा और वो तुमसे बात कर लेगा। इस फ़ाइल में इन दोनों की कुकर्मों की पूरी जन्म कुंडली सबूत के साथ है। इसके हिसाब से ये जेल से बाहर मरने के बाद भी नहीं निकलेंगे। जी सर, कहते हुए तिवारी दोनों को हथकड़ी लगाकर गाड़ी में बिठा कर ले जाता है। उन सभी के जाने के बाद युवान कहता है, भाई, अंकल, आंटी सभी को हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया है और रूहान जानवी को लेकर फार्म हाउस चला गया है। हम हम ठीक है। भाई वो भाभी का बार बार फ़ोन आ रहा था। क्या करूँ बता दूँ उनको। रुद्राक्ष उसकी बात पर रुक जाता है और उसकी तरफ़ मुड़कर कहता है, नहीं अभी नीत को कुछ नहीं बताना। बेहद मुश्किल से रिश्ता ठीक हुआ है, मेरा। मैं कोई गलती नहीं करना चाहता हूँ। इस विषय पर हम बाद में बात करेंगे। अब चलो निकलते हैं। दोनों भाई दिल्ली के लिए निकल जाते हैं। इधर रामसिंगार पांडे को और उसके बेटे को हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया जाता है। लेकिन डॉक्टर उसके बेटे को मृत घोषित कर देते हैं। अपने बेटे के मरने की खबर सुनकर रामसिंगार पांडे बर्दाश्त नहीं कर पाता है और उसे हार्ट अटैक आ जाता है। दोनों बाप बेटे अपने कर्मों का भुगतान करते हैं। तिवारी रुद्राक्ष को संदेश भेज देता है। अब आगे, सुबह सुबह युवान को घर में आते देख नित्या पूछती है, युवान तुम कहाँ गए थे इतनी सुबह सुबह? नित्या की बात सुनकर एक पल को युवान ठहर जाता है और फिर उसकी तरफ़ देखते हुए कहता है, भाभी बाहर किसी ज़रूरी काम से गया था। जाने लगता है, युवान रुको। जी भाभी, तुम्हारे भैया कल से नहीं आए हैं और रूहान की भी कोई खबर नहीं है। कहाँ है दोनों भाई? नित्या के एक साथ सुबह सुबह के सवाल सुनकर युवान मन में कहता है, खुद में भाग गए और मुझे फंसा दिया।
युवान कुछ पूछ रही हूँ तुमसे। नित्या की आवाज़ सुनकर युवान कहता है, भाभी एक कप कॉफ़ी मिलेगी। उद्धरण चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह। उसकी बात पर नित्या मुस्कुराते हुए कहती है हाँ तुम चलो मैं भिजवाती हूँ। ये सुनकर युवान गहरी सांस लेते हुए मन में कहता है, बच गया युवान। ये कहते हैं हुए युवान अपने कमरे में चला जाता है। नित्या नीचे किचन में जाती है और युवान के लिए चाय बना देती है और चाय लेकर युवान की कमरे की तरफ़ जाने लगती है कि उसकी नज़र अनाया पर जाती है। उसे देखकर नित्या उसे आवाज़ देती है, अनाया अनाया। नित्या की तरफ़ देखती हुई कहती है, गुड मॉर्निंग नित्या बोलो। विस्मयादिबोधक चिन्ह उद्धरण चिन्ह। अनाया जरा मैं बच्चों को उठाने जा रही हूँ, उन्हें स्कूल भेजना है, तुम ये चाय युवान के कमरे में ले जाओ। वो बाहर से आया है और थका हुआ लग रहा था। अनाया उसके हाथ से चाय लेती है लेकिन चाय उसे ठंडी लगती है। फिर वो नित्या से कहती है, लेकिन नित्या युवान तो चाय नहीं पीता है, उसे तो कॉफी चाहिए होती है। अच्छा लेकिन उसने मुझसे चाय मांगी थी। अच्छा तो तुम कॉफी बना दो। ये कहकर वो बच्चों के कमरे में चली जाती है। अनाया अपने मन में सोचती है, रात में गया युवान अभी आया है, किया हुआ था ऐसा सोचती हुई वो किचन में चली जाती है कॉफी बनाने। तभी उसे पूनम जी दिखती है, जिन्हें देखकर अनाया कहती है, good morning aunty. Good morning. Nitya के एक साथ सुबह सुबह के सवाल सुनकर युवान मन में कहता है, खुद में भाग गए और मुझे फंसा दिया। युवान कुछ पूछ रही हूँ तुमसे। नित्या की आवाज़ सुनकर युवान कहता है, भाभी एक कप कॉफी मिलेगी। उद्धरण चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह। उसकी बात पर नित्या मुस्कुराते हुए कहती है, हाँ तुम चलो मैं भिजवाती हूँ। ये सुनकर युवान गहरी सांस लेते हुए मन में कहता है, बच गया युवान। ये कहते हैं हुए युवान अपने कमरे में चला जाता है। नित्या नीचे किचन में जाती है और युवान के लिए चाय बना देती है और चाय लेकर युवान की कमरे की तरफ जाने लगती है कि उसकी नज़र अनाया पर जाती है। उसे देखकर नित्या उसे आवाज देती है, अनाया अनाया। नित्या की तरफ देखती हुई कहती है, गुड मॉर्निंग नित्या बोलो। विस्मयादिबोधक चिन्ह उद्धरण चिन्ह। अनाया जरा मैं बच्चों को उठाने जा रही हूँ, उन्हें स्कूल भेजना है, तुम ये चाय युवान के कमरे में ले जाओ। वो बाहर से आया है और थका हुआ लग रहा था। अनाया उसके हाथ से चाय लेती है लेकिन चाय उसे ठंडी लगती है। फिर वो नित्या से कहती है, लेकिन नित्या युवान तो चाय नहीं पीता है, उसे तो कॉफी चाहिए होती है। अच्छा लेकिन उसने मुझसे चाय मांगी थी। अच्छा तो तुम कॉफी बना दो। ये कहकर वो बच्चों के कमरे में चली जाती है। अनाया अपने मन में सोचती है, रात में गया युवान अभी आया है, किया हुआ था। ऐसा सोचती हुई वो किचन में चली जाती है कॉफ़ी बनाने। तभी उसे पूनम जी दिखती है, जिन्हें देखकर अनाया कहती है, good morning aunty. Good morning morning बच्चे, इतनी सुबह सुबह तुम किचन में? हाँ आंटी कहती हुई वो चुप हो जाती है और मन में सोचती है, क्या करो बताऊँ या नहीं बताऊँ? अरे क्या हो गया बच्चे, बताया नहीं तुमने सुबह सुबह किचन में क्या कर रही हो? कुछ नहीं आंटी, वो कॉफी बना रही थी, आपके लिए चाय बना दूँ? हाँ बच्चे मेरे और अंकल के लिए एक कप चाय बना दो। ठीक है आंटी। अनाया पहले चाय बनाकर पूनम जी और रुपेश जी को देती है, फिर कॉफी लेकर युवान के कमरे में जाती है। युवान जो फ्रेश होकर अभी अभी वॉशरूम से निकला था, उसने अभी सिर्फ कमर में एक टॉवल लपेटे हुए था। उसकी मकूला पर पानी की बूंदें मोती की तरह चमक रहे थे। अनाया तो उसे यूं देखकर ये भी भूल ही गई थी कि वो कॉफी लेकर आई है। अभी युवान अभी बेहद आकर्षक लग रहा था। युवान उसे इस तरह से खोया हुआ देखकर मुस्कुरा देता है और फिर धीरे से उसके करीब आते हुए अपने ठंडे गालों को उसके गालों से लगाते हुए अपनी मदहोश भरी आवाज में कहता है, वेक अप स्वीटहार्ट, मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ। तुम मुझे हमेशा ऐसे ही देखती रह सकती हो। ये हक युवान ओबोराया ने सिर्फ तुम्हें दिया है। उसकी बात सुनकर अनाया होश में आती है और इस चक्कर में उसके हाथों से गिरने वाली होती है कि तभी युवान कॉफी मग को थामते हुए कहता है, आराम से स्वीटहार्ट। ये कहकर उसके गालों को चूम लेता है। अनाया हैरानी से अपने गालों पर हाथ रखती हुए युवान को घूर कर देखती है जो उसे देखते हुए कॉफी पी रहा होता है। उसके चेहरे पर शरारती चमक देखकर कहती है, ये ये क्या था अभी? युवान अनजान बनते हुए कहता है, क्या क्या था अभी? मैं कुछ समझा नहीं, तुम क्या कहना चाह रही हो? अपनी उंगली दिखाती हुई कहती है, देखो ज्यादा काबिल बनने की कोशिश मत करो। युवान उसकी उंगली में अपनी उंगली फंसाते हुए कहता है, अरे स्वीटहार्ट, मैंने अभी कौन सी परीक्षा पास कर ली जो तुम्हारी नजर में काबिल बनने की कोशिश करने लगा। अनाया उसे घूरती हुई उसे कहती है, मैं जा रही हूँ, नहीं तो तुम्हारी बेतुकी बातें मेरा दिमाग खराब कर देगी। ये कहकर वो जाने लगती है। उसे यूं जाते देखकर युवान कहता है, अरे जरा रुको तो सही। उसकी आवाज सुनकर अनाया रुक जाती है। युवान उसके करीब आते हुए कहता है, वो मेरा एक काम अधूरा रह गया है। विस्मयादिबोधक चिन्ह। अनाया हैरानी से उसकी तरफ देखती हुई कहती है, कैसे काम? युवान जल्दी से उसके दूसरे गालों को चूम लेता है। अनाया अपने गाल पर हाथ कर उसे नासमझी में घूरती है। उसे यूं घूरते देखकर युवान कहता है, मोम से सुना था कि एक गाल पर चूमने से वो इंसान खो जाता है, इसलिए दोनों गालों को चूमना चाहिए।
क्योंकि मैं तुम्हें नहीं खोना चाहता। अब तुम कहीं नहीं खोगी। अनाया उसे घूरती हुई कहती है, बिल्कुल पागल हो तुम और कुछ देर मैं और रही ना तुम्हारे साथ तो मैं भी पागल हो जाऊँगी। उद्धरण चिन्ह। इधर फार्म हाउस में, कमरे में बेहोश हुई जानवी अचानक चीखने लगती है। नहीं नहीं, दूर रहो, छोड़ दो मुझे। चीखती हुई जानवी होश में आती है। इस वक्त वो बेहद पसीने से भींगी होती है। चारों तरफ़ कमरे को देखकर और तेज चीखने लगती है। उसकी चीखने की आवाज़ सुनकर रूहान भागते हुए कमरे आता है और जानवी के पास आकर कहता है, जानू जानू, किया हुआ तुम्हें? रौनक को देखकर जानवी उसे धक्का दे देती है और सीधे कमरे से बाहर भागने लगती है। रौनक उसे तेज़ी से पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है और उसको पीछे से पकड़कर उठा लेता है। छोड़ दो, मुझे, छोड़ दो। जानवी अपनी ही अवस्था में चीखे जा रही थी। उसे कोई होश नहीं था कि वो कहाँ और किसके साथ है। रौनक उसे पीछे से पकड़ हुए बार बार कहता है, शांत हो जाओ जानू। मैं हूँ तुम्हारा रूहान, शांत हो जाओ, तुम सुरक्षित हो कहते हुए उसे बिस्तर पर बिठा देता है और उसकी कंधे को पकड़कर कहता है, देखो ना जानू, ये मैं हूँ तुम्हारा रूहान। लेकिन जानवी उसकी कोई बात नहीं सुन रही थी और अचानक उसके हाथों को पकड़कर ज़ोर से काट लेती है और कमरे से फिर भागने लगती है। आह, कहते हुए रूहान फिर उसके पीछे भागता है। कमरे के दरवाजे तक पहुँचते पहुँचते जानवी फिर से बेहोश होकर गिरने लगती है कि तब तक रूहान उसे थाम लेता है। इधर फार्म हाउस में, कमरे में बेहोश हुई जानवी अचानक चीखने लगती है। नहीं नहीं, दूर रहो, छोड़ दो मुझे। चीखती हुई जानवी होश में आती है। इस वक्त वो बेहद पसीने से भींगी होती है। चारों तरफ़ कमरे को देखकर और तेज चीखने लगती है। उसकी चीखने की आवाज़ सुनकर रूहान भागते हुए कमरे आता है और जानवी के पास आकर कहता है, जानू जानू, किया हुआ तुम्हें? रौनक को देखकर जानवी उसे धक्का दे देती है और सीधे कमरे से बाहर भागने लगती है। रौनक उसे तेज़ी से पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है और उसको पीछे से पकड़कर उठा लेता है। छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। जानवी अपनी ही अवस्था में चीखे जा रही थी। उसे कोई होश नहीं था कि वो कहाँ और किसके साथ है। रौनक उसे पीछे से पकड़ हुए बार बार कहता है, शांत हो जाओ जानू, मैं हूँ तुम्हारा रूहान, शांत हो जाओ, तुम सुरक्षित हो कहते हुए उसे बिस्तर पर बिठा देता है और उसकी कंधे को पकड़कर कहता है, देखो ना जानू, ये मैं हूँ तुम्हारा रूहान। लेकिन जानवी उसकी कोई बात नहीं सुन रही थी और अचानक उसके हाथों को पकड़कर ज़ोर से काट लेती है और कमरे से फिर भागने लगती है। आह, कहते हुए रूहान फिर उसके पीछे भागता है। कमरे के दरवाजे तक पहुँचते पहुँचते जानवी फिर से बेहोश होकर गिरने लगती है कि तब तक रूहान उसे थाम लेता है।
अब आगे, युवान की कॉफ़ी खत्म नहीं होती कि उसके फोन पर मैसेज आता है, जिसे देखकर उसके चेहरे का रंग बदल जाता है और वो अपनी कॉफ़ी बिना खत्म किए तेजी से तैयार होकर निकल जाता है। उसे यू तेजी बाहर जाते देख नित्या पीछे से आवाज लगाना चाहती है, लेकिन कुछ सोचकर चुप हो जाती है। फिर खुद में कहती है, पीछे से टोकना ठीक नहीं है। पता नहीं ये तीनों भाई इतने रहस्यवादी क्यों हो गए हैं। पहले एक तो पकड़ में आए तब तो इनकी खबर लून। वो खुद से बात कर रही होती है कि पीछे से अनाया आकर कहती है, आज ऑफिस नहीं जाना है। जो ये मंत्र सुबह से पढ़ रही है। नित्या जो वैसे ही रुद्राक्ष से बात नहीं कर पाने के कारण परेशान थी। दूसरी अनाया की बिना सिर पैर की बातें सुनकर चिढ़कर कहा, चलो ऑफिस, आज हम दोनों की खुद ही जाना होगा, इसलिए तैयार होकर चलो। दोनों नानर आती है तो निताक्ष, ईशाया, पूनम जी और रुपेश जी के साथ बैठकर नाश्ता कर रहे होते हैं। नित्या ने कहा, छोटी माँ, समीक्षा नहीं उठी है अब तक। नहीं नित्या, अभी तक तो ये लड़की नहीं उठी है, पता नहीं क्या करूं मैं इसका। अच्छा आप परेशान मत हो, मैं देखती हूँ। फिर अनाया की तरफ देखकर कहा, तुम नाश्ता करो, मैं समीक्षा को देखकर आती हूँ। हॉस्पिटल में रुद्राक्ष के पास युवान आता है। युवान को देख रुद्राक्ष इशारे में पूछता है, क्या बात है? जिसे सुनकर युवान उसे जानवी के बारे में बताता है। रुद्राक्ष ने कहा, तुम जाओ ऑफिस, रूहान जानवी को संभाल लेगा। भाई लेकिन यहाँ पर अभी तक तो कोई अपडेट नहीं मिला है, लेकिन स्थिति सामान्य है सभी की। तभी डॉक्टर आकर कहता है, सर आपके फादर और छोटे भाई को होश आ गया है और बाकी सब भी होश में आ चुके हैं। दोनों भाई खुशी होते हुए कहते हैं, तो क्या हम मिल सकते हैं? हाँ जरूरत मिस्टर ओबोराया, हम उन्हें नॉर्मल रूप में शिफ्ट करवा रहे हैं, तब तक आप बाकी लोगों से मिल लीजिए। लेकिन डॉक्टर हम उन्हें घर कब ले जब सकते हैं? सब ठीक रहा तो आज शाम को ही। ठीक है डॉक्टर, कहते हुए रुद्राक्ष और युवान सभी को देखने चले जाते हैं। जहां घबराते हुए सुनीता जी, बबीता जी और अजय खुद को देखते हैं और तेजी से उठने लगते हैं। जिसे देखिए युवान और रुद्राक्ष दोनों एक साथ दौड़ते हैं और पकड़ते हुए कहते हैं, माँ, चाची। ये सुनकर दोनों आश्चर्य से रुद्राक्ष और युवान की तरफ देखती है, लेकिन कुछ पूछती नहीं। सीधे बबीता जी कहती है, बेटा मेरी बच्ची। रुद्राक्ष उनकी बात सुनकर कुछ कहता, उससे पहले सुनीता जी कहती है, बेटा हमारे परिवार वाले वो कहाँ है?
हम सब यहाँ कैसे पहुँच गए? सब कहाँ है? हमारी बेटी जानवी, नितिन और उसके पापा सब कहाँ है? उन लोगों ने कही। आगे वो कुछ बोल नहीं पाती और रोने लगती है। रुद्राक्ष और युवान दोनों ने एक साथ कहा, सभी ठीक और सुरक्षित हैं माँ। आप परेशान मत हो। फिर युवान से कहा, व्हील चेयर मंगवा लो। फिर तीनों को उस पर बिठाते हुए कहा, चलिए। अजय जी ने कहा, कहाँ? युवान ने कहा, चलिए तो सही जोड़। अभी तीनों अपनी वेदनाओं से उभर नहीं पाते हैं, इसलिए उन लोगों ने रुद्राक्ष और युवान से ये तक नहीं पूछा कि वो दोनों कौन है। जब तीनों को एक रूम में लाते हैं, जो बेहद ही शानदार होता है देखने में, जिसे देख कोई भी नहीं कह सकता है कि ये हॉस्पिटल का कमरे है। तीनों उस कमरे की सजावट देखकर एक बार फिर रुद्राक्ष और युवान की तरफ देखते हैं। बबीता जी ने धीरे से कहा, जी जी ये सब कौन है और ये इतना बड़ा कमरा? पता नहीं छोटी। तभी तीनों को अशोक और नितिन के पास लाकर खड़ा कर देता है। नितिन अब भी बेहोश था, लेकिन अशोक जी को होश आ चुका था। अपने सभी परिवार को सामने देखकर कहा, अजय हमारी बच्ची वो कहाँ है? उन्हें इस तरह से घबराते देख रुद्राक्ष उसके पास आ जाता है और उनके दोनों हाथों को पकड़ कहा, पापा सब ठीक है, आप परेशान मत हो। इस बार सभी रुद्राक्ष की बातों पर ध्यान देते हुए कहा, तुम कौन हो बेटा? फिर हम दोनों को तुम पापा और माँ क्यों बुला रहे हो? जिसे सुनकर रुद्राक्ष बिना लाग लपेट के कहा, मैं रुद्राक्ष ओबेरॉय हूँ और आपकी बेटी नित्या का पति हूँ। जिसे सीलुकर सभी गुस्से में उसे देखते हैं और अशोक जी अपना हाथ उसके हाथों से छुड़ाकर कहा, तुम कौन हो हम नहीं जानते हैं तो बेहतर होगा कि यहाँ से चले जाओ और हमें हमारे हॉल पर छोड़ दो। हमारी बेटी को भी तुम परेशान मत करो। मानते हैं कि तुम बहुत बड़े आदमी हो, फिर भी हम छोटे और गरीब लोगों की जिंदगी से दूर रहो। उनकी बातें सुनकर युवान ने कुछ कहना चाहा, इससे पहले रुद्राक्ष उसे रोक देता है और इशारे से दरवाजा बंद करने को कहा। युवान उठकर दरवाजे को बंद कर देता है। सभी उन दोनों की हरकत देखते हैं और सबके मन में सवाल होता है। रुद्राक्ष फिर से एक बार अशोक जी के हाथों को पकड़ कर कहा, पापा एक बार आप मेरी बात सुन लीजिए, उसके बाद आप जो चाहेंगे वही होगा। अशोक जी उसको आंखों में देखते हैं, जिसमें बेहिसाब दर्दनाक और सच्चाई थी। वो बिना कुछ कहे अपनी सहमति जता देते हैं। रुद्राक्ष फिर उन्हें एक एक करके सभी घटना को बताता है जो बीते पाँच साल पहले हुआ था, जिसे बोलते हुए रुद्राक्ष और युवान के आंखों से आंसू नहीं रुक रहे होते हैं। अशोक जी के साथ साथ पूरा शर्मा परिवार उन दोनों बच्चे के दर्द को देख खुद को रोने से नहीं रोक पाते हैं। अशोक जी जल्दी से रुद्राक्ष को गले से लगा लेते हैं और सुनीता जी उसके माथे पर हाथ फेरने लगती है।
इधर अजय जी और बबीता जी युवान को अपने गले से लगाकर कहा, बिल्कुल चुप हो जाओ बच्चे, कुछ नहीं हुआ। तुम दोनों तो अपने परिवार के बहादुर बच्चे हो। उन दोनों को गर्व होगा तुम दोनों पर, कहकर उसके पीठ को सहला देते हैं। इधर अशोक जी रुद्राक्ष के पीठ को सहलाते हुए कहा, कौन कहता है कि आप दोनों अनाथ है, हम हैं ना आपके पापा और माँ। आप दोनों कभी अनाथ नहीं है और ना हो सकते हैं। कहकर रुद्राक्ष और युवान के माथे को चूम लेते हैं। आज हमारा सीना फक्र से चौड़ा हो गया कि हमें दामाद के रूप में इतना अच्छा बेटा मिल गया। हम सभी को आप सबसे कोई शिकायत नहीं है। हमारी बेटी के लिए आप जैसा जीवन साथी तो शायद हम कभी ढूंढ ही नहीं पाते। हमें नाज है हमारी बेटी के पसंद पर। फिर अजय और बबीता जी उन चारों के पास आकर कहते हैं, बीती को बिसारिए आगे की सुध ले। रुद्राक्ष ने कहा, अब तो आप नाराज़ नहीं हैं मुझसे पापा। नहीं बच्चे, नाराज़ तो हम पहले भी नहीं थे, बस खुद से शिकायत थी कि क्या कमी रह गई थी हमारे परवरिश में कि हमारी बेटी सही और गलत में फ़र्क नहीं समझ पाई। लेकिन आपको देखकर यकीन हो गया कि हमारी परवरिश में कोई कमी नहीं थी। हमारी बच्ची से कोई गलती नहीं हुई थी, बस समय और होनी थी जो हो गई। पापा, अभी तक आपकी बेटी को मेरे साथ बीते घटनाओं के बारे में कोई जानकारी नहीं है, तो आप भी उसे मत बताना। आप सभी के साथ जो भी हुआ ये उसे नहीं बताया है, क्योंकि मैं मैं उसे परेशान नहीं करना चाहता था, इसलिए आप सब भी उसे मत बताना। हाँ बेटा, हम सब समझ गए, कोई नहीं बताएगा उसे कुछ भी। फिर बबीता जी ने कहा, बेटा जानवी। रुद्राक्ष फिर उन्हें एक एक करके सभी घटना को बताता है जो बीते पाँच साल पहले हुआ था, जिसे बोलते हुए रुद्राक्ष और युवान के आंखों से आंसू नहीं रुक रहे होते हैं। अशोक जी के साथ साथ पूरा शर्मा परिवार उन दोनों बच्चे के दर्द को देख खुद को रोने से नहीं रोक पाते हैं। अशोक जी जल्दी से रुद्राक्ष को गले से लगा लेते हैं और सुनीता जी उसके माथे पर हाथ फेरने लगती है। इधर अजय जी और बबीता जी युवान को अपने गले से लगाकर कहा, बिल्कुल चुप हो जाओ बच्चे, कुछ नहीं हुआ। तुम दोनों तो अपने परिवार के बहादुर बच्चे हो, उन दोनों को गर्व होगा तुम दोनों पर, कहकर उसके पीठ को सहला देते हैं। इधर अशोक जी रुद्राक्ष के पीठ को सहलाते हुए कहा, कौन कहता है कि आप दोनों अनाथ है, हम हैं ना आपके पापा और माँ। आप दोनों कभी अनाथ नहीं है और ना हो सकते हैं। कहकर रुद्राक्ष और युवान के माथे को चूम लेते हैं। आज हमारा सीना फक्र से चौड़ा हो गया कि हमें दामाद के रूप में इतना अच्छा बेटा मिल गया। हम सभी को आप सबसे कोई शिकायत नहीं है। हमारी बेटी के लिए आप जैसा जीवन साथी तो शायद हम कभी ढूंढ ही नहीं पाते। हमें नाज है हमारी बेटी के पसंद पर। फिर अजय और बबीता जी उन चारों के पास आकर कहते हैं, बीती को बिसारिए आगे की सुध ले।
विस्मयादिबोधक चिन्ह उद्धरण चिन्ह। रुद्राक्ष ने कहा, अब तो आप नाराज़ नहीं हैं मुझसे पापा। नहीं बच्चे, नाराज़ तो हम पहले भी नहीं थे, बस खुद से शिकायत थी कि क्या कमी रह गई थी हमारे परवरिश में कि हमारी बेटी सही और गलत में फ़र्क नहीं समझ पाई। लेकिन आपको देखकर यकीन हो गया कि हमारी परवरिश में कोई कमी नहीं थी। हमारी बच्ची से कोई गलती नहीं हुई थी। बस समय और होनी थी जो हो गई। पापा, अभी तक आपकी बेटी को मेरे साथ बीते घटनाओं के बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो आप भी उसे मत बताना। आप सभी के साथ जो भी हुआ ये उसे नहीं बताया है, क्योंकि मैं उसे परेशान नहीं करना चाहता था, इसलिए आप सब भी उसे मत बताना। हाँ बेटा, हम सब समझ गए। कोई नहीं बताएगा उसे कुछ भी। फिर बबीता जी ने कहा, बेटा जानवी। अब आगे, रूहान जानवी को बाहों में पकड़े हुए रहता है और उसे शांत करता है। जब वो शांत नहीं होती तो उसे अपनी तरफ़ घुमाकर, उसके चेहरे को अपने हाथों में भरता है और सीधे उसके होठों पर अपने होठों को रख देता है। जानवी जो कुछ समय पहले उससे लड़ रही थी, अचानक उसकी ऐसी प्रतिक्रिया देखकर हैरान हो जाती है और उससे खुद को छुड़ाने लगती है, लेकिन रूहान उसे नहीं छोड़ता तो उसके सीने पर मारने लगती है। रूहान थोड़ी देर उसे चुमने के बाद उसके होठों को छोड़ देता है। फिर उसके चेहरे को देखता रहता है। गहरी आँखें, पतले होंठ और तीखी नाक जानवी को बेहद मासूम बना रही होती है। जानवी उसे गुस्से में घूरती है और ज़ोर से एक थप्पड़ मारते हुए कहा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की? एक तो तुम मुझे ज़बरदस्ती यहाँ ले आए हो तो सोच लिया कि ज़बरदस्ती करोगे, मनमर्जी करोगे मेरे साथ। मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं, अगर मैं तुमसे जीत नहीं सकी तो खुद को मार डालूँगी, लेकिन खुद को तुम्हें छूने नहीं दूँगी। तुम समझते क्या हो खुद को दुष्ट इंसान। वो उसके सीने पर मारती हुई बस बोले जा रही थी। रूहान बिना कुछ कहे बेहद खामोशी से उससे मार खाएँगे जा रहा था और सिर्फ़ उसकी बात सुन रहा होता है। फिर कुछ देर बाद रूहान उसके हाथों को पकड़ता है और उसे अपनी तरफ़ खींचता है और अपना दूसरा हाथ उसकी कमर पर रखता है और खुद के करीब करते हुए कहा, मार लो। जितना मारना है, बोल लो जो भी मुझे बोलना, क्योंकि तुम मेरी बात तो सुन नहीं रही हो, इसलिए तुम ही बोलो, लेकिन उससे पहले जरा एक बार देखो मुझे ध्यान से, इतने साल भी नहीं बीते कि तुम मुझे भूल गई हो जानू। मैं हूँ तुम्हारा रूहान, देखो मुझे, क्या इतना गुस्सा भरा है तुम्हारे अंदर कि तुम कुछ देख और महसूस नहीं कर सकती हो। उसकी बात सुनकर जानवी जैसे अपने होश में आती है और अपने हाथों को रूहान के चेहरे पर फेरती हुई कहती है, रूहान। विस्मयादिबोधक चिन्ह, सीधे उसके सीने से लगकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। रोते हुए उसने कहा, कहाँ चले गए मुझे छोड़कर? रूहान उसे शांत करवाते हुए अपनी बाहों में कसकर भरकर उसने कहा, शांत हो जाओ जानू, सब ठीक है।
तुम बिल्कुल ठीक हो अपने रूहान के साथ उसकी बाहों में। शांत हो जाओ। जानवी उसे और ज़ोर से पकड़कर कहा, नहीं नहीं, वो लोगों बहुत गंदे हैं रूहान। उनकी गंदी नज़र रूहान, मैं मैं, उनके हाथ आ गई होती तो वो वो, मेरा, आगे कुछ और कहती उससे पहले रूहान उसके चेहरे को पकड़कर कहा, चुप, बिल्कुल चुप। एक और शब्द नहीं जानू। उन लोगों को अपने किए की सजा मिल चुकी है। जानवी जैसे ही उसकी बातें सुनती है और उसको जैसे होश में आता है और वो रूहान की बाहों से खुद को छुड़ाती उसे गौर से ऊपर से नीचे देखते हुए तीन चार थप्पड़ मारते हुए उसने कहा, अब क्यों? क्यों आए हो तुम? तुम भी तो जीजू नहीं। अपने भाई की तरह मुझे छोड़कर चले गए थे। एक बार भी फोन नहीं किया, ना मेरे मेल, ना फोन, ना मैसेज का कोई जवाब दिया। सिर्फ़ एक लाइन लिखकर भेज दिया। ब्रेकअप। अब क्या रूहान, क्या लगा रखा है तुमने? जाने दो मुझे अभी और इसी वक्त। अब क्या करने आए हो? अब भी कुछ बाकी रह गया है। तुम्हारा जो तुम्हें लेना है। उसे धक्का देकर जाने लगती है तो रूहान ने उसे रोकते हुए कहा, कहाँ जा रही हो तुम? अपने घर जा रही हूँ। तुमसे मतलब, तुम कानपुर में नहीं दिल्ली से दो घंटे दूर फार्म हाउस पर हो। उसकी बात सुनकर वो मुड़ जाती है और उसकी तरफ़ देखती है और भड़क कर उसके पास आकर कहा, क्या मतलब? क्या तुमने मेरे किडनैप कर लिया है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं किया मैंने। तो फिर बताऊँ कि मैं यहाँ क्यों हूँ? कहीं तुमने मेरे साथ कुछ ऐसा वैसा तो नहीं किया? खुद को चारों तरफ़ से देखती हुई कहती है। रूहान उसे गुस्से में देखते हुए कहा, क्या तुमने मुझे ऐसा वैसे तो समझ लिया है? और फिर से उसके होठों पर अपने होठों को रख देता है और गहराइयों से उसे चूमने लगता है। उसके लाख छूटने की कोशिश के बावजूद वो नहीं छूट पाती है। जब तक रूहान नहीं चाहता है। कुछ देर बाद रूहान उसे छोड़ता है तो वो गुस्से में उसे घूरती है। रूहान ने उसे देखकर कहा, गुस्से में घूरना बंद करो। पिछले तीन घंटे से तुम मेरी बात सुनने की कोशिश नहीं कर रही हो। मैं बार बार तुम्हें कुछ बताना चाह रहा हूँ, लेकिन तुम हो कि कुछ सुनना नहीं चाहती हो। इसलिए जब मैंने तुम्हें इससे पहले किश किया तो तुमने मेरी आधी बात सुनी। अब फिर किश किया हूँ कि तो पूरी बात सुनो, नहीं तो फिर तैयार रहो मेरी किश के लिए। और एक बात, मुझे तुम्हारे थप्पड़ से परेशानी नहीं है, तुम चाहे जितना मार लो, लेकिन मैं तुम्हें किश करता रहूँगा, समझी? जानवी उसे घूरती हुई कहती है, निहायती बहसरम हो तुम। ठीक है बोलो, तुम्हारे पास दस मिनट है, बोलो जो भी कहना है। दस मिनट से ज्यादा तुम्हें वक्त नहीं दूंगी, समझे तुम? रूहान उसकी बात सुनकर खुद में धीरे से कहता है, हद है।
रूहान मल्होत्रा मालूम होता कि किश करने से ये इतनी शांत हो जाएगी तो इतनी भागम भाग नहीं करता। उसे इस तरह बुदबुदाते देख जानवी ने कहा, ये खुद में तुम कौन सा वशीकरण मंत्र पढ़ रहे हो? मुझे काबू में करना चाहते हो तो सुन लो, मैं नहीं होने वाली काबू में तुम्हारे। रूहान ने कहा, ये तुम मुझ पर छोड़ दो। उसके बाद उसका हाथ पकड़ता है। जानवी कुछ कहती लेकिन उसके चेहरे के भाव देख चुप हो जाती है और वो उसे सोफे पर बिठा देता है। उसके हाथों को पकड़े हुए उसे कानपुर की एक एक बात बताता है और कुछ देर तक चुप हो जाता है। जानवी ने उसे ऐसे चुप देख कर कहा, कुछ और कहना है तुम्हें? रूहान बिना कुछ बोले अपने सर को झुकाए हुए उसे हाँ में जवाब देता है। जानवी को उसका व्यवहार कुछ अलग लगता है। इधर हॉस्पिटल में बबीता जी के पूछने पर रुद्राक्ष ने कहा, वो ठीक है और सुरक्षित है। उसे हमारे फार्म हाउस पर रूहान लेकर गया हुआ है। उसकी हालत देख मैंने ही रूहान से कहा कि उसे वहां ले जाए। होश में आने के बाद उसकी हालत पर बात होगी। बबीता जी के साथ सभी घबराते हुए कहते हैं, बेटा कोई घबराने की बात तो नहीं है ना? उसके साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ ना? बिल्कुल नहीं माँ, वो बेहद बहादुर है और उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अब आप सब चिंता छोड़िए, बस अपनी बेटी से मिलने की तैयारी कीजिए।